चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो या फिर प्रावेट में, सभी को ये वैक्सिन प्राफिक्ता पर लगेगी। इसके बाद उन लोगों को टिका लगाया जाएगा जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानूर ववस्ता की जिम्मेदारी है। जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए, पुलीस कर्मी हो गए, फायर ब्रिगेड के लोग हो गए, सफाई कर्मचारी हो गए, इन सभी को ये वैक्सिन प्रात्मिक्ता पर लगेगी। और मैंने जैसा पहले भी कहा है, इनकी संख्या करीब करीब तीन करोड होती है। इन सभी के वैक्सिनेशन का खर्च भारत सरकार बारा उठाया जाएगा। साथियों, इस टीका करण अभ्यान की पुक्ता तैयारियों के लिए राज्य सरकारों के सहयोग से देश के कोने कोने में ट्रायल्स किये गए हैं, ड्राय रंस हुए हैं, विशेश तोर पर बनाये गए कोविन डिजिटल प्लेटफॉर्म में टीका करण के लिए रजिस्ट्रेशन से लेकर ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है। आपको पहला टीका लगने के बाद दूसरी डोज कब लगेगी, इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी। और मैं सभी देशवासियों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूँ कि कोरोना वैक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है। एक डोज ले लिया और फिर भूल गए ऐस्या गलती मत करना। और जैसा एक्सपर्स कह रहे हैं, पहली और दूसरी डोज के बीच लगभग एक महने का अंतराल भी रखा जाएगा। आपको ये भी आद रखना है कि दूसरी डोज लगाने के दो हपते बाद ही आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी। इसलिए टीका लगते ही आप असावधानी बरतने लगें, मास निकाल का रख दें, दोगज की दूरी भूल जाएं, ये सब मत करिएगा। मैं प्रासना करता हूँ, मत करिएगा। और मैं आपको एक और चीज बहुत आगरत से कहना चाहता हूँ, जिस तरह धैरिये के साथ आपने कोरोना का मुकामला किया, वैसे ही धैरिया अब वैक्सिनेशन के समय भी दिखाना है। साथियों, इतिहास में इस प्रकार का और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान पहले कभी नहीं चलाया गया है। ये भ्यान कितना बड़ा है, इसका अंदाज आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं। दुनिया के सो से भी जादा ऐसे देश हैं, जिनकी संख्या तीन करोड से कम है। और भारत वैक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही तीन करोड लोगों का टिका करन कर रहा है। दूसरे चरण में हमें इसको तीस करोड की संख्या तक ले जाना है। जो बुजूर्ग हैं, जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त हैं, उन्हें वो अगले वाले चरण में ठीका लगेगा। आप कलपना कर सकते हैं, तीस करोड की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं, खुद भारत, चीन और अमेरिका। और कोई भी देश ऐसा नहीं है, जिनकी आबादी इनसे जदा हो। इसलिए भारत का टीका करन अभ्यान इतना बड़ा है, और इसलिए ये अभ्यान भारत के सामर्त को दिखाता है। और मैं देश वाजियों को एक और बात कहना चाहता हूँ। हमारे वेज्ञानिक, हमारे एक्सपर्स, जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सिन की सुरक्षा और प्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए, तभी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है। इसलिए देश वाजियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा अप्वाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है। साथियों, भारत के वैक्सिन वैज्ञानिक, हमारा मेडिकल सिस्टिम भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है। और पहले से हैं, हमने ये विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है। मेरे प्यारे देश वास्यों, हर हिंदुस्तान इस बात का गर्व करेगा कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को जो जीवन रक्षक ठीके लगते हैं, वो भारत में ही बनते हैं। भारत की सक्त वैज्यानिक पक्रियाओंसे ही होकर के गुजरते हैं। भारत के वैज्यानिकों को और वैक्सीन से जुड़ी हमारी विश्यसक्यता पर दुनिया का विश्वास मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सीन में और मजबुद होने वाला है। इसकी कुछ और खास बाते हैं जो आज मैं देश वाज्चों को जुरूर बताना चाहता हूं। ये भारतिय वैक्सिन विदेशी वैक्सिनों की तुल्ना में बहुत सस्ती हैं और इनका उप्योग भी उतना ही आसान है। विदेश में तो कुछ वैक्सिन ऐसी हैं जिसकी एक डोज पांच हजार रुपिया तक में हैं और जिसे माइनस सेवन्टी डिग्री तापमान में फ्रीज में रखना होता है। माइनस सेवन्टी डिग्री वहीं भारत की वैक्सिन ऐसी तक्रीक पर बनाई गई हैं जो भारत में बर्सों से ट्राइड और टेस्टेड है। इए वैक्सिन स्टोरेज से लेकर ट्रांस्पोर्स्टेशन तक भारतिय स्थितियों और परिस्थितियों के अनुकूल है। यही वैक्सिन अब भारत को कोरोना के खिलाब लडाई में निरनायक जीत दिलाएगी।